आज इस वीडियो में एक खूबसूरत स्टोरी मैं आपको बताने वाला हूँ और ये स्टोरी है basketball team Los Angeles Lakers की। ये एक अमेरिकन टीम है, एन बी ए टीम जो बास्केटबॉल चैम्पियन है। नाइनटीन एटी सिक्स में इनके कोच जो हैं पैट रीले, वो बहुत परेशान थे क्योंकि ये जो टीम जो है you know continuously seasons हारती जा रही थी। तो नाइनटीन एटी सिक्स में उन्होंने डिसाइड किया कि इसको ड्रास्टिकली चेंज कैसे किया जाए जिस जिससे कि मेरी टीम जीतना शुरू कर दे। तो अपनी टीम को एक विनिंग पोजीशन पे लेके जाने के लिए उन्होंने डिसाइड किया कि ज़्यादा अगर मैं कोशिश करूं मेरे टीम के साथ तो वो और फ्रस्ट्रेट हो जाएंगे। So I need to focus on small improvements. तो उन्होंने हर एक प्लेयर को कन्विंस किया कि वो खुद के स्किल्स में जो फाइव एरियाज ऑफ स्किल्स रहते हैं स्पेशली बास्केटबॉल में, उन पांचों एरियाज में एटलीस्ट एक परसेंट इम्प्रूवमेंट लेके आए। तो उन्होंने पहले पूछा कि क्या ये पॉसिबल है, तो वन परसेंट इम्प्रूवमेंट सभी प्लेयर्स ने कहा हाँ ये तो मुझे पॉसिबल है, मैं एक परसेंट हर एक इन पांच एरियाज में खुद को इम्प्रूव कर सकता हूँ। और यही चीज़ पैट को चाहिए थी, क्योंकि आप देखेंगे बारह प्लेयर्स होते हैं बास्केटबॉल में, बारह into five skills, so it is sixty percent improvement directly at at a team level. तो अगर टेन परसेंट का भी इम्प्रूवमेंट किसी टीम में होता है तो वो अमेजिंग कहा जाता है। तो यहाँ पर तो सिक्सटी परसेंट हुआ। जब एक्चुअली प्रैक्टिकली प्लेयर्स खुद को इम्प्रूव करने चल पड़े तो देखा गया छः महीने में उन प्लेयर्स ने खुद के अंदर एक परसेंट से भी ज़्यादा अच्छी इम्प्रूवमेंट की। कोई कोई फाइव परसेंट, कोई कोई फिफ्टीन परसेंट इंप्रूव हो गए, कोई कोई फिफ्टी परसेंट तक इंप्रूव हो गए। तो नाइनटीन एटी सिक्स एक बहुत ही बढ़िया साल रहा लॉस एंजलिस लेकर्स के लिए, क्योंकि उस साल में सारे सीजन्स के चैंपियनशिप्स वो जीत गए। तो ये स्टोरी हमें क्या संदेश दे रही है स्पेशली हमारे बच्चों के लिए, कि जब भी आप बच्चे को इम्प्रूव करना चाहते हैं, आप दो या तीन स्किल्स जिस पैरामीटर्स पे आप उसे इम्प्रूव करना चाहते हैं, just target one percent of improvement every week. अगर आप ये दो से तीन पैरामीटर्स जो मेजर पैरामीटर्स है बच्चे के, उस पर अगर वन परसेंट, क्योंकि वन परसेंट बहुत ईजी हो जाएगा बच्चे के लिए इंप्रूव करना, खुद को, खुद के परफॉर्मेंस को वन परसेंट से इंप्रूव करना। अगर इस दो या तीन पैरामीटर्स जो क्रिटिकल है बच्चे के लिए जो आप फोकस कर रहे हैं उस पर वन परसेंट अगर आप इंप्रूवमेंट ला सके तो एक साल में बच्चा हंड्रेड परसेंट इंप्रूव हो जाएगा। तो यही मेरा रिकमेंडेशन रहेगा आपके लिए कि आप बच्चे के ऊपर ज़्यादा अननेसेसरी प्रेशर ना क्रिएट करें। अगर आपको इम्प्रूव करना है बच्चे को तो उसके साथ वर्क करें, और जैसे मैंने कहा one percent improvement from his previous performance, अगर ये आप बच्चे के साथ consistently करते हैं तो बच्चे को भी बहुत ईजी हो जाएगा खुद को इम्प्रूव करने के लिए। And you know few months down the line, few years down the line आप देखेंगे कि बच्चे का परफॉर्मेंस अमेजिंगली इंप्रूव हो गया है। He so he might become one of the best in that particular area. So as parents, target on your child's small improvements.